Basically max pain theory जो है वो ऑप्शन राइटर्स के लिए बनी है। किस तरीके से ऑप्शन, ये जो max pain theory है वर्कआउट होती है ऑप्शंस में, निफ्टी में हो, बैंक निफ्टी में हो या फिर स्टॉक में हो, एग्जाम्पल के साथ आज हम इस video में देखने वाले हैं। पहले थोड़े से पॉइंट्स डिस्कस कर लेते हैं, क्या है एक्चुअल में ये, अ, अ, max pain theory, और उसके बाद एक एग्जाम्पल से मैं समझाऊंगा और उसके बाद Live Example भी हम चार्ट के ऊपर देखेंगे कि किस तरीके से आपको इससे एनालाइज करना है। तो चलिए चलते हैं स्क्रीन के ऊपर और देखते हैं max pain theory के बारे में। तो सबसे पहला पॉइंट जो है इसका वो है max pain theory assume that the option writer tends to make more money consistently compare to option buyer. जैसे मैंने शुरुआत में कहा था कि मार्केट में जो भी फ्यूचर ऑन ऑप्शन करता है, जो भी option trading करता है, उसमें ऑप्शन सेलर जो है वो बहुत ज़्यादा पैसे कमाते हैं कंपेरेटिवली ऑप्शन बायर। आपको पता होगा 90 टू 95% ऑप्शन बायर जो होते हैं वो पैसे लूज करते हैं और ये जो 5% वाले ऑप्शन सेलर है ये उनका पैसा लूट लेते हैं। ऐसा बात नहीं है कि मैं लूटना शब्द बोल रहा हूँ लूटना, लेकिन पैसे उनके वो उनके पास चले जाते हैं। क्यों? क्योंकि ये थोड़े से रिस्क लेते हैं। ऑप्शन बायर क्या कहता है, नया वाला जो कोई ऑप्शन बायर आया है वो करता है कि जितना सस्ता रहेगा उतना ऑप्शन में बाय करूंगा, लेकिन सेलर क्या सोचता है कि जितना सस्ता ऑप्शन में बेचूंगा उतने ज़्यादा मेरे को प्रॉफिट होगा। ऑप्शन बायर जब भी, भी out of the money option buy करता है तो उसमें उसको 100% लॉस ही होता है। इसके पीछे एक लॉजिक होता है, क्योंकि जितनी दूर मार्केट नहीं जाने वाला वहां पे आप ऑप्शन सेल करके रखोगे तो आपको वो पूरा का पूरा प्रीमियम जो है वो आपके पास चला आएगा और आपको वो प्रॉफिट मिल जाएगा। दूसरा जो पॉइंट है वो है यहाँ पे option pain assume that option writer can influence the price of option at the expiry day. Influence कैसे कर सकते हैं? उनको पता होता है कि कहाँ पे जाके हमें बड़ा लॉस होने वाला है, क्योंकि ऑप्शन सेलर जो रहता है ना वो बहुत बड़ा लॉस उठाने की मतलब रिस्क के साथ मार्केट में ऑप्शन सेल कर देता है, क्योंकि वो ब्रोकर से क्या करता है कि मार्जिन ले लेता है या फिर जो लोन कहिए उसको वो लेता है और उसके बाद वो ऑप्शन सेल करता है। तो जैसे जैसे अगर मार्केट ऑप्शन सेलर के डायरेक्शन में जाए तो वो प्रीमियम पूरा उसको मिल जाएगा, लेकिन अगर मार्केट उसके डायरेक्शन में ना जाए और रिवर्स हो जाए तो जितना मार्केट ऊपर बढ़ेगा उतना ऑप्शन सेलर का लॉस यहाँ पे बढ़ता हुआ दिखाई देगा। तो ऑप्शन सेलर ऐसा कोई, अ, छोटा आदमी तो है नहीं कि रिटेलर जैसे, अ, अ, ज़्यादा लॉस या फिर ज़्यादा फंड उसके पास नहीं है। तो ये जो बड़े इंस्टीट्यूशन रहते हैं इनके पास फंड ज़्यादा रहता है तो उनकी रिस्क कैपेसिटी भी उतनी रहती है, लेकिन उनको भी एक रिस्क मैनेजमेंट करना होता है। इसकी वजह से उनका max pain क्या है ये हमें जानना है। लेकिन इस थ्योरी में max pain ये जो वर्ड हुआ है, यूज हुआ है, ये सिर्फ ऑप्शन बायर के लिए पेन है, ऑप्शन सेलर के लिए ये पेन नहीं है, ऑप्शन बायर के लिए ये पेन है। जिस स्ट्राइक प्राइस पे सबसे ज्यादा ऑप्शन बायर्स को नुकसान होगा उस स्ट्राइक प्राइस को max pain पॉइंट कहा जाता है, उस स्ट्राइक प्राइस को max pain स्ट्राइक प्राइस कहा जाता है। तो इसे हम आगे एग्जाम्पल में भी देखेंगे, उससे पहले देखते हैं कि एक और पॉइंट इसमें क्या निकल के आता है।
One can use the theory of option pain to identify the price at which stock or index likely to expire. कहाँ पे एक्सपायरी आ सकती है, कौन सी रेंज में एक्सपायरी आ सकती है, ये आप इस max pain theory के हिसाब से या फिर डेटा कैलकुलेशन से आप पता कर सकते हो कि इस पर्टिकुलर प्राइस के ऊपर एक्सपायरी आने के चांसेस है, क्योंकि वहां पे सबसे कम लॉस हो रहा है ऑप्शन सेलर को। जहां पे सबसे कम लॉस हो रहा है ऑप्शन सेलर को, वहीं पे एक्सपायरी होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं और वहीं पे ऑप्शन बायर को सबसे ज़्यादा नुकसान होने के चांसेस होते हैं। तो वो जो पॉइंट होता है वो max pain पॉइंट होता है और max pain पॉइंट के ऑप्शन बायर के साइड से कहा गया है। उसके बाद the strike at which option writer would experience least amount of loss, जैसे कि मैंने अभी कहा कि लीस्ट अमाउंट ऑफ लॉस उस स्ट्राइक प्राइस पे ऑप्शन राइटर या फिर ऑप्शन सेलर को बहुत कम लॉस अगर होता है तो वो पॉइंट होता है max pain का, क्योंकि अपोजिट डायरेक्शन वाला जो है, जो बायर है उसको वहां पे बहुत ज्यादा स्ट्राइक होने वाला है, बहुत ज्यादा वहां पे लॉस होने वाला है। एट विच स्टॉक और इंडेक्स लाइकली टू एक्सपायर, वहां पे एक्सपायरी होने की पॉसिबिलिटी मानी जाती है। अब एक्यूरेसी की बात करें तो कुछ लोग कहते हैं कि इस, ये एक्यूरेसी नहीं होता है, या फिर कुछ लोग कहते हैं इसको 99% एक्यूरेसी मानी जाती है। उसके बाद में डिस्कशन, वो डिबेट आगे और भी हो सकती है, लेकिन अभी तक तो यही है कि जहां पे ऑप्शन सेलर को कम लॉस हुआ है उसी के आसपास के स्ट्राइक प्राइस के ऊपर एक्सपायरी हमें देखने के लिए मिली है। अब आते हैं एग्जाम्पल के ऊपर। एक एग्जाम्पल इसका देखेंगे तो आपको पूरा जो ये थ्योरी है वो क्लियर हो जाएगा। यहाँ पे मैंने क्या किया है, सत्रह हज़ार, सत्रह एक सौ और सत्रह दो सौ की स्ट्राइक प्राइस ली है और कॉल का ओपन इंटरेस्ट और पुट का ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे मैंने क्या थोड़ा सा कैलकुलेट करके या फिर देख के यहाँ पे कंसिडर किया है। अब ये जो लिया है ओपन इंटरेस्ट, ये लाइव मार्केट से लिया है, लेकिन ओपन इंटरेस्ट ऐसी चीज़ है जो हर बार बदलता रहता है, क्योंकि मार्केट में कॉल और पुट की बाइंग और सेलिंग हमेशा चलती रहती है जब भी मार्केट कंटिन्यू चल रहा है तब। तो ये जो आंकड़े हैं ये थोड़े से डिफर हो सकते हैं और ये वीकली एक्सपायरी के आंकड़े हैं, तो इसकी वजह से ये थोड़े से चेंजेस हो सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पे एज्यूम कर रहे हैं कि ये हमारा ओपन इंटरेस्ट अभी का है। तो तीन सिनेरियो मैं समझाता हूँ कि किस तरीके से यहाँ पे हमें ये थ्योरी समझनी है। तो पहला सिनेरियो हमने यहाँ पे लिया है कि assume that market expire at seventeen thousand, सत्रह हज़ार पे मार्केट एक्सपायर हो जाता है, सत्रह हज़ार की स्ट्राइक प्राइस पे एक्सपायर हो जाता है, तो क्या सिनेरियो होगा, कहाँ पे लॉस ज़्यादा होगा, किसको लॉस ज़्यादा होगा, ये समझते हैं ऑप्शन राइटर की पॉइंट ऑफ व्यू से। ऑप्शन राइटर की पॉइंट ऑफ व्यू से बोल रहा हूँ, ऑप्शन बायर की पॉइंट ऑफ व्यू से क्या होगा ये भी आगे स्लाइड में देखेंगे। तो सबसे पहले none of the call option writer will lose the money, however the put option writer will be in trouble.
मार्केट सत्रह हज़ार पे क्लोज हुआ है तो कॉल राइटर क्या करेंगे, मान लीजिएगा कि सत्रह हज़ार एक सौ पे मार्केट चल रहा है तो सत्रह हज़ार एक सौ के कॉल राइटर अगर ये बेच के बैठे हैं और मार्केट सत्रह हज़ार पे क्लोज होता है तो वो तो शॉर्ट पोजीशन पे बैठे हैं क्योंकि उन्होंने कॉल जो है वो बेचा है, सत्रह हज़ार का कॉल बेचा है, सत्रह एक सौ का कॉल बेचा है, सत्रह दो सौ का कॉल बेचा है, ऐसा हम समझ के चल रहे हैं। सत्रह दो सौ वाले पूरा प्रीमियम खा जाएंगे, सत्रह एक सौ वाले प्रीमियम खा जाएंगे और सत्रह हज़ार पे मार्केट बंद होता है तो वो भी प्रीमियम यहाँ पे उनको मिल जाएगा, भले ज़ीरो ना हो लेकिन कुछ प्रीमियम इनको यहाँ पे मिल जाएगा, पॉजिटिव्स में बंद हो जाएंगे वो। इसलिए यहाँ पे है कि वो कोई भी पैसे लूज नहीं कर रहे हैं। लेकिन जिन लोगों ने सत्रह दो सौ का पुट, सत्रह एक सौ का पुट बेचा है वो सारे लोग यहाँ पे ट्रबल हो जाएंगे, उनको यहाँ पे पैसे लूज करने होंगे। तो पुट राइटर जो है यहाँ पे थोड़ी सी दिक्कत में आ सकते हैं और कॉल राइटर जो है यहाँ पे कोई भी पैसे इनको लूज करने नहीं पड़ेंगे, ये पहले बात आप समझ लो। अब एग्जाम्पल हम आगे बढ़ाते हैं और देखते हैं कि सत्रह हज़ार पे अगर एक्सपायरी हो जाती है तो सत्रह दो सौ की जो पुट राइटर है इनको कितना नुकसान हो सकता है। अभी यहाँ पे मैंने कोई भी स्ट्राइक का प्रीमियम नहीं लिया है, सिर्फ हम यहाँ पे जो पॉइंट्स है, कितने पॉइंट्स इन्होंने लूज किए हैं उसके ऊपर कैलकुलेशन कर रहे हैं, कोई भी प्रीमियम यहाँ पे हमने कंसिडर नहीं किया है। तो अगर सत्रह हज़ार पे एक्सपायरी हो जाती है तो पुट राइटर को सत्रह दो सौ के पुट राइटर को दो सौ पॉइंट का नुकसान होगा क्योंकि मार्केट वहां से दो सौ पॉइंट नीचे आ गया है। अब ओआई जो है सत्रह दो सौ की पुट पे ओआई हमें यहाँ पे दिखाई दे रहा है पचपन हज़ार नौ सौ का, पचपन हज़ार नौ सौ का यहाँ पे ओआई है सत्रह हज़ार दो सौ की पुट के ऊपर। अगर हम लॉस को मल्टीप्लाई करते हैं ओआई के साथ तो हमारा रुपीज़ में कितना नुकसान होगा ये हमें मिल जाएगा। हमेशा आपको यही करना है, जो ओआई है उसको पॉइंट्स में आपको मल्टीप्लाई करना है। अगर आप एक्चुअल में यहाँ पे प्रीमियम लेते हो तो एक्चुअल जो प्रीमियम है उसको आपको ओआई को मल्टीप्लाई करना है और आपका जो है वो, अ, अमाउंट आ जाएगा, वो आपको अमाउंट कंसिडर करना है यहाँ पे। तो हमने यहाँ पे अमाउंट कितना लिया, दो सौ इंटू पचपन हज़ार नौ सौ जो ओआई है उसको मल्टीप्लाई किया तो यहाँ पे हमें इतनी अमाउंट मिल जाती है। तो ये अमाउंट जो है वो सत्रह हज़ार के सत्रह दो सौ के जो पुट राइटर है वो लूज करेंगे, इनको इतना लॉस हो जाएगा। अब आते हैं थोड़े से नीचे साइड में, सत्रह दो सौ की पुट से हम आएंगे नीचे अब सत्रह हज़ार एक सौ की पुट राइटिंग में। सत्रह हज़ार एक सौ के पुट राइटर को कितना नुकसान होगा, यहाँ पे सौ पॉइंट्स का नुकसान होगा। अब सत्रह एक सौ की पुट पे ओआई कितना है, पचपन हज़ार सात सौ इक्यानवे। अब इसका अगर कैलकुलेशन करते हैं तो हमें अमाउंट ये निकल के आती है, सौ पॉइंट का नुकसान है इंटू ओआई कर दिया तो ये हमारी अमाउंट यहाँ पे निकल के आ गई।
तो अब यहाँ पे आगे सिनेरियो क्या बनता है, लेके जाता है हमें सत्रह हज़ार की पुट पे कोई भी पैसा इनको लूज नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि जितना प्रीमियम है उतनी उसकी वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी और वो पूरा का पूरा जो प्रीमियम है वो सत्रह हज़ार की पुट में उनको मिल जाएगा। तो सत्रह हज़ार की पुट में हमें ज़ीरो लॉस हो गया, कोई भी लॉस नहीं हुआ है। हम सिर्फ पुट की बात कर रहे हैं। कॉल राइटर्स का हमने ऑलरेडी डिस्कस किया है कि इन्हें कोई भी नुकसान यहाँ पे नहीं हुआ क्योंकि मार्केट वहाँ से गिर गया है। तो अब हम देखते हैं कि कॉम्बिनेशन अगर हम करते हैं तो टोटल लॉस हमें क्या निकालना है, बेसिकली टोटल लॉस निकालना है। जो टोटल लॉस है ऑप्शन राइटर का, यहाँ पे हम सोच रहे हैं, भले वो कॉल राइटर हो या फिर पुट राइटर हो, ऑप्शन राइटर का टोटल लॉस हमें निकालना है। वो जितना कम होगा उस स्ट्राइक प्राइस के ऊपर एक्सपायरी होने के चांसेस ज्यादा हो सकते हैं। और अगर हम यहाँ पे कॉम्बिनेशन करते हैं, so the combination of the loss by the option writer if the market expire at seventeen thousand, सत्रह हज़ार पे अगर मार्केट एक्सपायर होता है तो total money lost by call option, जो हमने जीरो पकड़ी है, कॉल ऑप्शन को जीरो ही लॉस हुआ है, total money loss by put option, put writer ने कितना लॉस किया है, पुट राइटर का लॉस मतलब इन दोनों की एडिशन हो जाएगी और कॉल राइटर को यहाँ पे कोई भी नुकसान नहीं हुआ है, इसकी वजह से इसको हमने जीरो पकड़ा है। तो हम क्या करेंगे, इसका मल्टीप्लिक एडिशन अगर करेंगे, मल्टीप्लिकेशन नहीं, एडिशन अगर करेंगे तो हमें मिल जाती है ये वैल्यू। यहाँ पे इतना लॉस हो जाएगा अगर सत्रह हज़ार की एक्सपायरी हो जाएगी, सत्रह हज़ार की स्ट्राइक प्राइस पे एक्सपायरी हो जाएगी। तो ये एक सिनेरियो है। पहला सिनेरियो देखा, सत्रह हज़ार पे एक्सपायरी होगी तो कॉल राइटर्स और पुट राइटर्स जो राइटर्स हैं उनको इतना नुकसान हो जाएगा। अब दूसरा सिनेरियो देखते हैं, अगर मार्केट सत्रह हज़ार एक सौ पे क्लोज हो जाता है, एक्सपायर हो जाता है, सत्रह हज़ार एक सौ पे एक्सपायरीज की आ जाती है, तो क्या होगा, सत्रह हज़ार एक्सपायरी अगर एक सौ पे हो गई तो कॉल राइटर्स को कितना नुकसान होगा, उसके साथ साथ पुट राइटर को कितना नुकसान होगा, ये भी देख लेते हैं। सत्रह हज़ार एक सौ की एक्सपायरी पकड़ी है, सत्रह हज़ार के कॉल राइटर जो होंगे वो सौ पॉइंट यहाँ पे लूज करेंगे क्योंकि उसके ऊपर एक्सपायरी हुई है। सत्रह हज़ार एक सौ, सत्रह हज़ार के कॉल राइटर को क्या होगा, यहाँ पे सौ पॉइंट का नुकसान होगा। सत्रह हज़ार की हमने ओ आई जो पकड़ी है वो सत्रह हज़ार एक दो सौ चौदह की ओ आई है, उसको हम हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें ये वैल्यू निकल के आती है। तो अगर मार्केट सत्रह हज़ार एक सौ पे एक्सपायर हो जाता है तो सत्रह हज़ार की कॉल राइटर जो होंगे उनको इतना नुकसान हो जाएगा। अगर मार्केट सत्रह हज़ार एक सौ पे एक्सपायर हो जाता है तो सत्रह दो सौ के पुट राइटर भी यहाँ पे नुकसान में चले जाएंगे क्योंकि उनके भी सौ पॉइंट यहाँ पे कट गए हैं, तो उनको भी सौ पॉइंट का यहाँ पे नुकसान हो जाएगा। और ओ आई अगर हम कैलकुलेट करते हैं, ओ आई से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमें ये वैल्यू निकल के आती है। अब यहाँ पे सत्रह हज़ार एक सौ और सत्रह हज़ार दो सौ के कॉल सेलर जो है, कॉल राइटर जो है, उनको कोई भी नुकसान नहीं होगा, ज़ीरो।
यहाँ पे कोई नुकसान नहीं होगा। उसके साथ साथ सत्रह हज़ार और सत्रह हज़ार एक सौ के पुट राइटर जो है उनको भी यहाँ पे कोई नुकसान नहीं होगा, क्योंकि मार्केट ही सत्रह हज़ार एक सौ पे बंद हो गया है। तो सत्रह एक, सत्रह हज़ार के जो पुट राइटर है वो सौ पॉइंट प्रॉफिट में रहेंगे और सत्रह एक सौ के पुट राइटर का भी यहाँ पे जो ऑप्शन है वो ज़ीरो हो जाएगा। उसके साथ साथ मार्केट सत्रह एक सौ पे क्लोज हुआ है तो सत्रह एक सौ के कॉल राइटर जो होंगे उनका भी प्रीमियम ज़ीरो हो जाएगा और सत्रह दो सौ तक तो मार्केट गया ही नहीं है तो उनको भी यहाँ पे कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, उनको भी कोई लॉस नहीं होगा। तो यहाँ पे हमें पता चलता है कि चार जो स्ट्राइक प्राइस है, यहाँ पे दो तीन स्ट्राइक प्राइस है, सत्रह एक सौ का कॉल, सत्रह दो सौ का कॉल, सत्रह हज़ार का पुट और सत्रह एक सौ का पुट, ये जो है इनको कोई भी नुकसान नहीं होगा, ज़ीरो नुकसान होगा। तो कॉम्बिनेशन अगर हम कर दें, अगर सत्रह हज़ार एक सौ पे एक्सपायरी हो जाती है तो हमें कॉल ऑप्शन राइटर का लॉस और पुट ऑप्शन राइटर का लॉस मिला के ये अमाउंट यहाँ पे दिखाई देती है। अब ये टोटल अमाउंट है लगभग तिहत्तर लाख ग्यारह हज़ार चार सौ, तिहत्तर लाख ग्यारह हज़ार चार सौ इनको अगर नुकसान हो जाएगा अगर मार्केट सत्रह एक सौ पे बंद हो जाता है। तो दूसरे सिनेरियो में हमें पता चला कि पहले सिनेरियो से जो लॉस है, राइटर्स का जो लॉस है वो कम हो गया है। पहला था लगभग सोलह करोड़ के आसपास, दूसरा सोलह करोड़ के आसपास और दूसरा था लगभग सेवेंटी थ्री लाख के आसपास। तो यहाँ पे क्या हो गया, लॉस इनका कम हो गया है। अब तीसरा सिनेरियो देखते हैं। तीसरा सिनेरियो में अगर मार्केट सत्रह हज़ार दो सौ पे क्लोज हो जाते हैं, एक्सपायर हो जाती है, तो यहाँ पे सत्रह दो सौ पे कौन से कॉल ऑप्शन और कौन से पुट ऑप्शन पे यहाँ पे नुकसान होगा। तो पहला है सत्रह दो सौ पे एक्सपायरी है, सत्रह हज़ार के कॉल राइटर्स यहाँ पे दो सौ पॉइंट लूज करेंगे, क्योंकि मार्केट सत्रह दो सौ पे क्लोज हुआ है और सत्रह हज़ार के जो कॉल राइटर्स हैं उनको यहाँ पे दो सौ पॉइंट का नुकसान हो गया है। ओ आई है सत्रह हज़ार दो सौ चौदह का, अगर इनका कैलकुलेशन करेंगे तो ये वैल्यू निकल के आती है। सत्रह दो सौ की एक्सपायरी पे सत्रह एक सौ का जो कॉल राइटर है उसको सौ पॉइंट का नुकसान हो जाएगा। उसका ओ आई यहाँ पे है forty two thousand four hundred and fifty eight का। तो इसको कैलकुलेट करेंगे तो इतनी अमाउंट निकाल के आती है, ये जो टोटल रुपीज़ में है। सत्रह दो सौ के कॉल राइटर्स पे कोई भी यहाँ पे नुकसान नहीं होगा, पूरा का पूरा पूरा जो प्रीमियम है वो यहाँ पे इनको मिल जाएगा। उसके साथ साथ मार्केट सत्रह दो सौ को एक्सपायर हो रहा है तो all put writers would retain the premium. Put writer जिन्होंने पुट राइट किया है सत्रह हज़ार का और सत्रह एक सौ का, मार्केट बढ़ गया है, इसकी वजह से इनको पूरा का पूरा प्रीमियम मिल जाएगा, क्योंकि मार्केट बढ़ता है तो पुट की वैल्यू कम हो जाती है और पुट राइटर्स को फायदा होता है, और मार्केट गिरता है तो कॉल की वैल्यू कम हो जाती है और कॉल राइटर्स को फायदा हो जाता है। ये बात आपको यहाँ पे समझनी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि देयरफॉर कॉम्बिनेशन अगर हम कर दें तो लॉस कितना हुआ है, सत्रह हज़ार की कॉल में दो सौ पॉइंट का लॉस और सत्रह हज़ार एक सौ की कॉल में सौ पॉइंट का लॉस। अगर इसको हम एडिशन कर देते हैं तो हमें वैल्यू मिलती है seventy six lakh eighty eight thousand six hundred.
अब शुरुआत में जो पहला सिनेरियो देखा था वहां पे हमें लॉस ज़्यादा दिखाई दिया, दूसरे सिनेरियो में लॉस कम हो गया और तीसरे सिनेरियो में लॉस थोड़ा सा बढ़ गया। अब जो max Pain है, जैसे कि हमने सेलर के साइड में max Pain देखा था, कब? जब उनको लॉस कम होता है और जो ऑप्शन बायर है उनको ज़्यादा लॉस होता है, तो वो Max Pain पॉइंट होता है। अब अगर हम इसका एक चार्ट बना ले, सत्रह हज़ार पे एक्सपायरी होती है तो कॉल का ओ आई, पुट का ओ आई हमने यहाँ पे लिया। लॉस ऑफ वैल्यू कितनी है? जीरो है, कॉल में किसी को नुकसान नहीं होगा। पुट में नुकसान हमने देखा, कॉम्बिनेशन देखा था कि इतना हमें यहाँ पे नुकसान हो रहा है, एक करोड़ सड़सठ लाख उनसठ हज़ार एक सौ, ये वैल्यू यहाँ पे निकल के आती है। तो टोटल लॉस कितना होगा ऑप्शन राइटर का? एक करोड़ सड़सठ लाख उनसठ हज़ार एक सौ, ये टोटल लॉस इनको हो जाएगा अगर एक्सपायरी सत्रह हज़ार को हो जाती है। अगर एक्सपायरी सत्रह एक सौ पे हो जाती है तो यहाँ पे हमने लॉस कैलकुलेट किया था, कॉल साइड का लॉस था सत्रह लाख इक्कीस हज़ार चार सौ और पुट साइड का जो लॉस था वो था पचपन लाख नब्बे हज़ार। अब हमें क्या करना है, इन दोनों राइटर्स का जो लॉस है वो एक साथ करना है, वो उसका एडिशन करना है। उसका एडिशन कितना आता है यहाँ पे, seventy three lakh eleven thousand four hundred, तिहत्तर लाख ग्यारह हज़ार चार सौ रुपये ये लॉस कर जाएंगे अगर ये दोनों का लॉस मिल जाता है तो। तो सत्रह एक सौ अगर एक्सपायरी होती है तो इनको सेवेंटी थ्री लाख का लॉस हो जाता है, और अगर सत्रह हज़ार दो सौ पे एक्सपायरी हो जाती है तो हमने यहाँ पे देखा कि seventy six lakh eighty eight thousand six six hundred rupees इनको लॉस हो जाएगा अगर कॉम्बिनेशन करेंगे तो, क्योंकि यहाँ पे पुट राइटर पे कोई भी लॉस नहीं हो रहा है तो इनको यहाँ पे लॉस इनको जीरो है, सिर्फ एक कॉल राइटर का जो लॉस है वो हम यहाँ पे कंसिडर करेंगे। अब इससे हमें क्या पता चलता है कि Max Pain अगर हमें देखना है तो जहाँ पे सबसे कम लॉस हो रहा है वो Max Pain एरिया हो जाएगा। ये Max Pain एरिया किसको होता है? ऑप्शन बायर को होता है। तो सत्रह एक सौ पे अगर मार्केट एक्सपायर हो जाता है तो कॉल बायर्स और पुट बायर दोनों को ज़्यादा नुकसान होगा, लेकिन कॉल राइटर्स को सबसे कम नुकसान होगा। तो इसके आसपास सत्रह एक सौ के आसपास एक्सपायरी होने के चांसेस ज़्यादा हो सकते हैं। अब इससे हमें एक ही बात पता चलती है कि एक्चुअल में हमें जब देखना होता है मैक्स पॉइंट, कैलकुलेशन आपने देखा तो बहुत लंबा कैलकुलेशन है, थोड़ा सा मैंने एग्जैक्ट करके दिखाया है, इसकी वजह से आपको थोड़ा इजी में समझ में आ गया होगा। लेकिन अगर आप खुद से कैलकुलेशन करके जाओगे तो हर एक स्ट्राइक प्राइस का ओ आई आपको कैलकुलेट करना होगा, प्रीमियम कैलकुलेट करना होगा, फिर जो ज़्यादा वैल्यू आएगी वो लॉस ऑप्शन बायर का होगा। इसके लिए हम देखेंगे एक चार्ट। अगर आप यहाँ पे देखेंगे, दूसरी साइड से देखेंगे, अब हमने देखा जो ऑप्शन राइटर के साइड से देखा, ऑप्शन राइटर पे हमने क्या देखा कि जितना कम लॉस होगा वो Max Pain एरिया होगा, लेकिन वही एरिया अगर हम देखेंगे ऑप्शन बायर के हिसाब से तो वहां पे लॉस उनको ज्यादा होना चाहिए। अब ये लॉस कैसे कैलकुलेट करना है, आपको कॉल ओ आई लेना है, कॉल का प्रीमियम लेना है, स्ट्राइक प्राइस आपको लेना है, पुट का premium, put OI, total amount of call आपको अगर कैलकुलेट करनी है तो कॉल प्रीमियम को कॉल ओआई से मल्टीप्लाई करना है, तो आपको टोटल अमाउंट ऑफ कॉल मिल जाएगी। टोटल अमाउंट ऑफ पुट अगर लेनी है तो आपको पुट, पुट ओआई से पुट प्रीमियम को मल्टीप्लाई करना होगा, तो आपको यहाँ पे, अ, जो है टोटल अमाउंट ऑफ पुट मिल जाएगा। और इन दोनों को अगर हम ऐड कर देते हैं, टोटल अमाउंट ऑफ कॉल और टोटल अमाउंट ऑफ पुट को अगर हम ऐड कर देते हैं तो हमें इन दोनों का एडिशन में टोटल वैल्यू मिल जाती है। अब ये जो वैल्यू है total amount of call and put की, ये अगर जहां पे ज़्यादा होगी, जिस स्ट्राइक प्राइस पे ज़्यादा होगी, वहां पे मैक्स पेन एरिया होगा ऑप्शन बायर के लिए, और वहीं पे ऑप्शन सेलर को ज़्यादा, अ, फायदा होगा या फिर कम लॉस होगा वहां पे। तो ये पॉइंट निकल के आता है लगभग 17,200 के आसपास। अब ये एक्स्ट्रा मैंने प्रीमियम यहाँ पे कैलकुलेट किया और एग्जैक्ट प्रीमियम पे कैलकुलेशन किया है। इससे पहले जो हमने, अ, कैलकुलेशन किया था वो पॉइंट के हिसाब से किया था, वो प्रीमियम के हिसाब से नहीं किया था। इसकी वजह से मैक्स पेन एरिया हमें वहाँ पे 17,100 दिखा रहा था, लेकिन एग्जैक्ट हम यहाँ पे प्रीमियम कैलकुलेट करेंगे तो आपको यहाँ पे 17,200 का मैक्स पेन जो होगा वो दिखाई देगा, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो वैल्यू है वो 17,200 के ऊपर आ रही है, यानी कि यहाँ पे ऑप्शन बायर जो होंगे वो सबसे ज़्यादा पैसे लूज करेंगे। इसकी वजह से मैक्स पेन एरिया यहाँ पे 17,200 दिखाई दे रहा है। इसे हम Live Example, मतलब लाइव जो चार्ट है उसके ऊपर भी देखेंगे कि किस तरीके से मैक्स पेन एरिया आपको ढूंढना होता है। ये कैलकुलेशन में अब अगर आप जाओगे, कैलकुलेशन समझने के लिए आपको मैंने सिर्फ एक्सप्लेन किया है, लेकिन आप खुद से करने के लिए जाओगे तो बहुत ही टाइम आपका वेस्ट हो जाएगा। तो इसके लिए आप निफ्टी ट्रेडर डॉट कॉम पे जा सकते हो, वहाँ पे बना बनाया चार्ट आपको मिल जाएगा। तो अब आप कहेंगे कि भाई डायरेक्टली वही दिखा देते तो हमें वही समझ में आता है। बेसिक थ्योरी एक्सप्लेन करनी थी अलग-अलग सिनेरियो के साथ, इसकी वजह से मैंने ये सारा तामझाम आपको दिखाया था। अब चलते हैं सीधे उस वेबसाइट के ऊपर और वहां पे देखते हैं मैक्स पेन आपको डायरेक्टली कैसे पता चलेगा। तो आपको ज़्यादा कैलकुलेशन में घुसने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ अंडरस्टैंडिंग के लिए आप यहाँ पे, अ, ये जो पूरा सिनेरियोज है वो समझ लीजिएगा। तो चलते हैं निफ्टी ट्रेडर की वेबसाइट पे। ये निफ्टी ट्रेडर की वेबसाइट हमने ओपन कर दी। डायरेक्टली अगर आप ऑप्शन चेन में, आपको ऑप्शन चेन में जाना है और ये सारी जो चीज़ें मैंने बताई है ये कैश के स्टॉक में नहीं यूज़ होती, आपको सिर्फ option trading में ही यूज़ करना है, सिर्फ एफ एन ओ में ये चीज़ें यूज़ करनी है, मैक्स पेन थ्योरी ऑप्शन में सिर्फ यूज़ करनी है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ऑप्शन चेन हमने निफ्टी का ओपन किया है और उसके साथ साथ हमें यहाँ पे मैक्स पेन डायरेक्टली दिखाई देता है। 17,300 पे मैक्स पेन है।
अब जो डेटा मैंने लिया था उस वक्त मार्केट डाउन था, डेटा चेंज हो गया, मार्केट ऊपर आके क्लोज हो गया है, इसकी वजह से यहाँ पे max Pain जो है वो चेंज होता हुआ दिखाई दे रहा है, क्योंकि ओआई डाटा जो है वो लाइव मार्केट में चेंज होता रहता है, तो उसका आपको ध्यान में रखना है। अगर हम डायरेक्टली इस max Pain के ऊपर जाएंगे, इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक वेबसाइट एक पेज ओपन हो जाता है और उस पेज में आपको यहाँ पे लाइव max Pain जो है वो दिखाई देगा। अभी तो सत्रह तीन सौ दिखाई दे रहा है, तो आपको कुछ इस तरीके से ये चार्ट दिखाई देता है। इस चार्ट का मतलब क्या होता है, अगर मार्केट 14,350 पे क्लोज होता है तो पुट राइटर जो रेड में दिखाई दे रहे हैं, ये पुट राइटर है, उनको सबसे ज़्यादा नुकसान होगा। तो ये तो पॉसिबिलिटी नहीं है कि पुट राइटर इतना अपना नुकसान करवा ले। और जो ब्लू कलर की लाइन है, अगर मार्केट 19,300 पे चला जाता है तो कॉल राइटर्स को इतना नुकसान हो जाएगा, तो ये भी पॉसिबिलिटी नहीं है। तो हमें यहाँ पे क्या पता चलता है इस पूरी पिक्चर से, मार्केट ना यहाँ पे क्लोज होगा ना यहाँ पे क्लोज होगा। और हमारी थ्योरी क्या कहती है, जहाँ पे ऑप्शन राइटर को कम लॉस होगा वहाँ उस एरिया में एक्सपायरी होने के चांसेस है, उस स्ट्राइक प्राइस पे एक्सपायरी होने के चांसेस है। अब हम देखेंगे तो ये जो एरिया हमें दिखाई दे रहा है, यहाँ पे हमें सबसे कम लॉस दिखाई दे रहा है ऑप्शन राइटर का। ये पुट राइटर है और ये कॉल राइटर है। तो अगर हम एग्जैक्ट पॉइंट देखेंगे तो ये देखिए सत्रह तीन सौ पचास और सत्रह तीन सौ, जो कि हमारा max Pain लेवल है वो सत्रह तीन सौ का है। तो सत्रह तीन सौ को अगर हम यहाँ पे देखेंगे थोड़ा सा यहाँ पे, तो पता चलता है हमें कि सत्रह तीन सौ क्यों यहाँ पे max Pain दिखाई दे रहा है, क्योंकि सबसे कम पुट राइटर को भी नुकसान सबसे कम उसी स्ट्राइक प्राइस पे होगा और कॉल राइटर को भी सबसे कम, अ, जो है नुकसान उसी स्ट्राइक प्राइस पे होगा। अगर उन दोनों का हम एडिशन कर देते हैं तो दोनों को मिला के उसी स्ट्राइक प्राइस पे हमारा कम जो है नुकसान दिखाई देता है ऑप्शन राइटर को। तो उसी एरिया में हम पकड़ सकते हैं कि एक्सपायरी होने के चांसेस है। अब आप पूछोगे कि किस कब देखनी होती है, मैं श-, मैं मंथ की शुरुआत में देख सकता हूँ या फिर हाँ, मुझे कब देखना होगा कि ये max Pain हमें पता चलेगा। अब निफ्टी और बैंक निफ्टी की वीकली एक्सपायरी होती है, तो आप शुक्रवार के बाद शनिवार या रविवार को देख सकते हैं या सोमवार को देख सकते हैं। मार्केट शुक्रवार में बंद हो जाएगा तो आपको max Pain लेवल पता चल जाएगा। लेकिन ये लाइव मार्केट है तो लाइव मार्केट में ऑप्शन डेटा चेंज होता रहता है, ओआई चेंज होता रहता है, तो आपको हर दिन अगर आप देखोगे तो आपको पता चल जाएगा कि रेंज क्या-क्या निकल के आ रही है। तो अगर मान लीजिएगा फ्राइडे के दिन सत्रह दो सौ, अ, max Pain दिखा रहा है और मार्केट अचानक से 200 पॉइंट बढ़ जाता है और सत्रह तीन सौ max Pain चला जाता है, तो आपको एक रेंज पकड़नी होती है कि इस रेंज में इनको नुकसान बहुत कम होगा, तो उस रेंज में मार्केट रह सकता है पूरा हफ्ता। और फ्रा-, थर्सडे के दिन जब एक्सपायरी होती है तो आप सुबह एक बार देख लोगे कि max Pain कहाँ है, तो आपको पता चल जाएगा। और ये अगर आप हमेशा ओपन रखते हो आपके यहाँ पे, तो आपको यहाँ पे जो लाइव डेटा है वो बनता हुआ दिखाई देगा। तो ये जो चेंजेस है वो आपको पता चल जाएंगे। निफ्टी ट्रेडर फ्री है, मतलब चलाने के लिए सिर्फ साइन इन करना पड़ता है आपको, उसके बाद आपको पता चल जाता है। तो ये तो हो गया निफ्टी और बैंक निफ्टी का। लेकिन अगर इंडिविजुअल स्टॉक का अगर हमें max Pain देखना है तो क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे बहुत सारे स्टॉक आपको अवेलेबल हो जाते हैं। जो भी एफ एन ओ के स्टॉक है आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। किसी के ऊपर भी आप क्लिक अगर करोगे, मान लो आरती इंडस्ट्रीज़ के ऊपर हम क्लिक करते हैं तो आरती इंडस्ट्रीज़ का max Pain क्या है इस मंथ का, तो हमें पता चल जाएगा। अब यहाँ पे एक्सपायरी मंथ की होती है, तो आप अगर 10 दिन के बाद 10 दिन के बाद अगर ये देखोगे तो आपको पिक्चर जो है वो क्लियर होता हुआ दिखाई देगा। मतलब शुरुआत मंथ की शुरुआत में देखोगे तो थोड़ा सा पिक्चर क्लियर नहीं होगा, लेकिन 8-10 सेशन के बाद या फिर 8-10 दिन के बाद अगर आप ये देखोगे डेटा तो आपको एक पिक्चर क्लियर हो जाता है कि max Pain कहाँ पे आने वाला है और एक्सपायरी जो है इस पर्टिकुलर स्टॉक की कहाँ पे होने वाली है। तो इस हिसाब से आप यहाँ पे अंदाज़ा लगा सकते हो और वहाँ के कॉल और पुट को शॉर्ट कर सकते हो। तो ये आपको जानना है कि कब आपको ये max Pain देखना है स्टॉक्स में। निफ्टी बैंक निफ्टी में तो हमने देख लिया कि आप रोज़ देख सकते हो क्योंकि वहाँ पे वोलेटिलिटी बहुत ज़्यादा रहती है, लेकिन स्टॉक में अगर आपको देखना है तो आप दस पंद्रह, दस बारह दिन के बाद अगर देखोगे तो आपको अच्छा खासा यहाँ पे अंदाज़ा आ जाएगा कि किस एरिया में max Pain है और कहाँ पे एक्सपायरी होने जाने वाली है। तो इस तरीके से आपको यहाँ पे पता चलेगा। ये आरती इंडस्ट्रीज़ का है और 960 के स्ट्राइक प्राइस पे यहाँ पे हमें दिखाई दे रहा है कि सबसे कम लॉस होगा ऑप्शन राइटर को। तो ये एक्सपायरी का लेवल हो सकता है, हो सकता है मैं बोल रहा हूँ, होगा ये नहीं बोल रहा हूँ। मार्केट में कुछ भी हो सकता है, मार्केट में अगर अचानक से रैली आ गई तो ये max Pain चेंज भी हो सकता है। लेकिन अभी तक का डाटा जो बता रहा है, आज डेट है अठारह, अठारह अप्रैल तक का डेटा बता रहा है कि 960 के आसपास इसकी एक्सपायरी हो सकती है। अगर सबसे ज़्यादा लॉस कब होगा, 600 तक चला जाएगा और 1260 चला जाएगा तो कॉल राइटर को सबसे ज़्यादा नुकसान होगा। एक और स्टॉक का एक यहाँ पे एग्जाम्पल देखते हैं। अ, सबका फेवरेट अगर हम स्टॉक यहाँ पे ले ले, एक्सिस बैंक का स्टॉक ले लेते हैं थोड़ा पॉजिटिव वाला, तो हमें पता चलेगा 780 पे यहाँ पे max Pain है, मतलब 780 पे एक्सपायरी, अ, होने के चांसेस ज़्यादा है, क्योंकि यहाँ पे सबसे कम जो है ऑप्शन राइटर्स को लॉस हो। यहाँ पे आप देख सकते हो इस एरिया में, इतना बड़ा नहीं एरिया होता, 780 का एरिया इन्होंने दिया है, 780 की स्ट्राइक प्राइस यहाँ पे मेंशन हो गई है। एक और एग्जाम्पल देखते हैं बजाज फाइनेंस का। बजाज फाइनेंस का अगर आप देखोगे तो सात तीन सौ, सात हज़ार तीन सौ पे max Pain दिखाई दे रहा है और उसका चार्ट आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो एफ एन ओ के हर एक स्टॉक के लिए और बैंक निफ्टी और निफ्टी के लिए आपको ये, अगर आप वेबसाइट यूज़ करते हो और ये लाइव max Pain का थोड़ा सा एनालिसिस करते हो तो आपको पता चल जाएगा कि राइटर्स कहाँ पे पोजीशंस आपकी अपनी बना रहे हैं।
कहाँ पे ये कॉल राइट या फिर पुट राइट कर रहे हैं जिससे इनको फ़ायदा होगा। और हमें जब भी option trading करनी होती है तो सेलर के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचना होता है। बायर के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचोगे तो कभी पैसा नहीं बनेगा। हमें सेलर के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचना है कि सेलर कहाँ पे पैसा बना रहा है, तो हम भी वहाँ पे पैसा बना सकते हैं। तो इस तरीके से हमें यहाँ पे देखना होगा और उस तरीके से ही आपको जो है option trading में ट्रेड करना होगा, तभी आपका पैसा वहाँ पे बनेगा। अदरवाइज ये सेलर हमेशा पैसे बनाते रहेंगे और ऑप्शन बायर हमेशा पैसे लुटाते रहेंगे। तो आपको ये चीज़ हमेशा ध्यान में रखनी है कि किस तरीके से सेलर सोचता है, उसका पॉइंट ऑफ व्यू क्या है, उस हिसाब से अगर आप सोचोगे तो अच्छा खासा आपको यहाँ पे option trading में फ़ायदा हो सकता है। So that's it for today. I hope आपको वीडियो अच्छे से समझ में आ गया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और ऐसे कौन से टॉपिक आप सुनना चाहते हैं और कौन से टॉपिक पे वीडियो आप चाहते हैं तो आप कमेंट में वो मुझे बोल सकते हैं, मैं उसके ऊपर वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा। सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट में पूछिएगा कि आपके जो भी सवाल है और इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।